Realme smartphone के अंदर आप फ़ॉन्ट को फ्री में चेंज कर सकते हो बिना किसी ऐप के। Realme smartphone के अंदर बहुत सारे स्टाइलिश फ़ॉन्ट हैं, आपको आना है सेटिंग के अंदर और यहाँ पर जो है जाना आपको यहाँ पर डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस ऑप्शन के अंदर, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, ये है फ़ॉन्ट एंड डिस्प्ले साइज, इस पर आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर जो आपको मोर वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखेंगे आपको बहुत सारे फ़ॉन्ट्स देखने को मिल जाएंगे, लेकिन एक चीज़ यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं ये लोग पैसे मांग रहे हैं कि भाई पैंतीस रुपये दो, किसी के ऊपर चालीस रुपये हैं, तो पैसे पे करो, उसके बाद जो हमारे फ़ॉन्ट को आप यूज करो। अब इन्हीं सभी फ़ॉन्ट्स को मैं आप लोगों को फ्री में अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ, बिल्कुल फ्री, हंड्रेड परसेंट ट्रिक जो है काम करती है। जितने सारे यहाँ पर फ़ॉन्ट्स हैं इन सभी फ़ॉन्ट्स को आप बिल्कुल फ्री में यूज कर पाएंगे। तो इन सभी फ़ॉन्ट्स को फ्री करने के लिए आपको स्टेप बाय स्टेप वीडियो को फॉलो करना पड़ेगा, आपको स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। तो यहाँ पर आपको जाना है सेटिंग के अंदर, सेटिंग के अंदर जाएंगे अपने स्मार्टफोन के अंदर, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडिशनल सेटिंग, आपको जो ढूंढना है एडिशनल सेटिंग, इस पर आपको जो है क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपको सबसे ऊपर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लैंग्वेज एंड रीजन, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको अपने रीजन को चेंज करना है। यहाँ पर इंडिया है तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको जो यूनाइटेड स्टेट कर देना है। जैसे आप यूनाइटेड स्टेट करेंगे आपको बैक जाना है, बस अब आप अपने सारे फ़ॉन्ट्स को फ्री में अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जाना है डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस के अंदर और यहाँ पर नीचे font and display size and more के अंदर, और यहाँ पर देखेंगे भाई साहब जादू, बिल्कुल फ्री में सारे फ़ॉन्ट्स आपको अप्लाई करने को देखने को मिल जाएंगे। अब इनको अप्लाई कैसे करना है, आपको जो सिंपल फ़ॉन्ट के ऊपर क्लिक करना है, जो भी फ़ॉन्ट आपको अच्छा लगे, और यहाँ से जो है अप्लाई के ऊपर क्लिक करना है और ये डाउनलोड हो जाएगा। उसके बाद आपको जो है अप्लाई करना है। जैसे आप अप्लाई करेंगे यहाँ पर जो है आपको साइन इन करने के लिए बोलेगा। अगर आपने पहले से जो है साइन इन कर रखा है तो आपको साइन इन दोबारा से करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर भी कुछ चीज़ें आपको करनी है जो चीज़ें मैं आप लोगों को आगे बताने वाला हूँ। यहाँ पर क्लिक करना है मोर साइन इन ऑप्शन के ऊपर और यहाँ पर जो है आपको साइन इन विद गूगल करना है। यहाँ से आपको अपनी जीमेल आईडी सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी आप लॉगिन करना चाहते हैं जिससे। उसके बाद जो यहाँ पर देखेंगे, यहाँ पर एक चीज़ आपको नोटिस करनी है, जो कंट्री रीजन होगा वो यूएसए ही रहना चाहिए, ठीक है। बाद में आप इसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन अब भी आपको जो यूएसए ही रखना है। यहाँ पर आपको पासवर्ड सेट कर लेना है, एग्री करके नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पर जो है साइन इन हो चुका है। उसके बाद आपको जो है अप्लाई करना है। जैसे आप अप्लाई करेंगे यहाँ पर देखेंगे कि आपके स्मार्टफोन के अंदर फ़ॉन्ट जो है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं जितने भी मैसेज हैं या फिर यहाँ पर जो है सेटिंग के अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पर जो है आपको फ़ॉन्ट की स्टाइल जो है वो चेंज देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से आप सिंपल तरीके से आप अपने स्मार्टफोन के अंदर फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर इसी तरीके से आप कोई दूसरा भी फ़ॉन्ट अप्लाई कर सकते हैं। आपको सेम तरीके से जाना है, जो जो बताया मैंने आपको सेम स्टेप फॉलो करते हुए। और यहाँ पर जो आपको फिर से आपको अपना फेवरेट वाला फाइंड करना है, जो भी फ़ॉन्ट आपका अच्छा लगता हो, जो आपको जो भी आपका फेवरेट हो उस पर क्लिक करना है और सिंपल तरीके से अप्लाई करना है। डाउनलोड होगा और उसके बाद जो है वो अप्लाई हो जाएगा।
ये हो गया डाउनलोड, अप्लाई करेंगे, ये हो गया भाई साहब अप्लाई। देख सकते हैं काफ़ी बोल्ड हो गया। अब इस तरीके से आप इन सभी फ़ॉन्ट्स को यूज कर सकते हो, जो भी फ़ॉन्ट आपको अच्छा लगने वाला। और यहाँ पर और भी बहुत सारे नए नए फ़ॉन्ट्स आए हुए हैं, इनको भी आप एक बार चेकआउट कर लेना और जो भी आपको अच्छा लगता है उसको आप सिंपल तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ, अब आप दोबारा से रीजन के अंदर जाकर के इंडिया सेलेक्ट कर सकते हैं या फिर जो भी कंट्री से हैं वो सेलेक्ट कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत आपको नहीं होगी। I hope कि आप सभी को वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी वीडियो कर देना लाइक एंड चैनल को करना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के अंदर, तब तक be safe and be healthy.